हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे अपने YouTube channel Totalstudy Iq में आपका स्वागत है। इसमें हम बात करेंगे दोस्तों, ये सात बातें आपका भविष्य, आर्थिक भविष्य सुरक्षित रख करेंगी। दोस्तों, हम सभी को मालूम है कि पैसा इतना ज़रूरी नहीं, इतना ना हो कि इतना ज़रूरी नहीं हो कि इतना पैसा हो कि हमारी तिजोरी भरी रहे, लेकिन इतना पैसा तो हो कि कम से कम हमारी रोज़ की ज़रूरतें पूरी हो सकें, थोड़ा स्टोर भी रहे, यदि कोई घर में बीमार हो जाता है तो किसी की मदद भी कर सकें। ज़्यादा पैसा ना हो लेकिन ज़रूरत पूरी हो सके, इतना पैसा तो हमारे पास हो। दोस्तों, इसी की कुछ सात टिप, टिप्स हैं, हम इसी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, पहला है कठिन परिश्रम करता हूँ इसीलिए पैसे खर्च करने का हक है। दोस्तों, यदि आप पैसे खर्च करने का ज़्यादा शौक है तो यह आपको दोस्तों तभी है जब आप कठिन परिश्रम करते हो। ये नहीं कि आप अपने माँ बाप की दी हुई पूंजी को लुटा रहे हो। आप कभी अनुभव करना, यदि आप स्वयं के द्वारा खर्च मतलब कमाए हुए पैसे खर्च करते हैं तो उसका एक अलग ही अनुभव रहता है। दोस्तों, तो पहली टिप्स से आप याद रखें, जब ही खर्च करें ज़्यादा जब आप खुद परिश्रम करते हो, खुद कमाते हो। इस, इसमें मेरा मतलब ये नहीं है कि आप खर्च ही ना करें, ज़रूरत के अनुसार तो आप पापा जी ने जो पैसे दिए हैं ट्यूशन फीस वो आप दें, कोचिंग की जो भी है थोड़ा बहुत फल फ्रूट ये खाते रहें। तो दूसरी बात आती है, उम्र सिर्फ एक संख्या है, इसका कोई मतलब नहीं। देखिए क्या रहता है, कुछ लोग ये रहते हैं कि नहीं मैं पैसा नहीं कमा सकता या कुछ नहीं कर सकता। देखिए दोस्तों, उम्र ये सच बात है कि संख्या है। जैसे देखिए, आर्थिक लक्ष्य की योजना बनाते समय अक्सर लोग उम्र का महत्व नहीं समझ पाते। बचत के महत्व को युवावस्था में नहीं बल्कि उम्र बढ़ने पर समझते हैं। इसीलिए ये कहना बंद कर दीजिए कि कभी अभी आपकी उम्र कम है या बचत के लिए आपके पास काफ़ी वक्त है, ज़रूरत पहचानिए, अभी से बचत शुरू की। और दोस्तों, वैसे भी हमारे चाणक्य जो गुरु हैं, जो चंद्रगुप्त जी के गुरु थे मौर्य वंश वाले, तो उन्होंने भी कहा था कि मतलब पैसा बचाइए, जो पैसा नहीं बचाता वो अपने भविष्य में मतलब पर, परेशान होता है, उसको प्रॉब्लम होती है। दूस-, तीसरी चीज़ है दोस्तों, पैसे के बारे में परिजनों मित्रों से सलाह लूँगा। ठीक है, लोग कमाने को तो गंभीरता से लेते हैं पर निवेश को नहीं। ज़्यादातर लोग इसके लिए परिजनों मित्रों पर निर्भर, जो गलत है। आप नहीं निर्भर रहना चाहिए। निवेश फुल टाइम जॉब है, प्रोफेशनल की मदद लेना बेहतर विकल्प है। इसीलिए तत्काल किसी फाइनेंशियल एडवाइज़र के पास जाएं। इसी के साथ आर्थिक संपन्नता के इन चार बातों को भी अपनी आदतों में शुमार कर लें। पहला है स्पष्ट नजरिया। दोस्तों, पैसा पास हो तो खर्च करने का मन करता है। पुरानी ख्वाहिशें पूरी करने के बजाय कई तो कर्ज लौटाएं। बिजली और फोन बिल समेत सभी तरह की देनदारियां चुकाना आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए। इससे आप खर्च और बचत को अलग कर सकेंगे। तीसरा है दोस्तों, बचत की आदत। दोस्तों, आप मैं मतलब अपनी बात नहीं, मैं वॉरेन बफेट एक थे व्यक्ति थे विदेशी, उन्होंने कहा था कि खर्च के बाद बचत नहीं बल्कि बचत के बाद खर्च करें। समझ रहे हो ना, खर्च के बाद बचत नहीं, बचत बल्कि बचत के बाद खर्च करें। ज़्यादा पैसा आए तो अतिरिक्त निवेश की योजना बनाएँ। कभी कभार खुद पर खर्च करने में बुराई नहीं, लेकिन ऐसा आर्थिक लक्ष्य के लिए निवेश के बाद ही होना चाहिए। चौथी चीज़ आती है दोस्तों, ज़्यादा सहज ना हो। रफ्तार भजी ज़िंदगी और ज़्यादा पैसा चकाचौंध कर देता है। लोग अपनी कमाई के महत्व को कम आंकने लगते हैं और बुरे दिनों के लिए पैसा तैयार करते हैं। आपके पास छः से आठ महीने की ज़रूरत की लायक इमरजेंसी फंड होना चाहिए। दोस्तों मैंने वही कहा था, कब आपके यदि आप फैमिली वाले हैं, आप परिवार वाले हैं, तो आपको थोड़ा पैसा रखना चाहिए जिससे आपकी ज़रूरत पूरी हो सके, आपके घर में कोई बीमार पड़े उसकी मदद हो सके। तो ठीक है दोस्तों, हमने आपको ये कुछ ये सात बातें आपका आर्थिक भविष्य सुरक्षित करेंगी। तो ये कौन कौन सी बातें थी दोस्तों? पहला, कठिन परिश्रम करता हूँ इसीलिए पैसे खर्च करने का हक है। दूसरी बात दोस्तों, उम्र सिर्फ एक संख्या है, उसका कोई मतलब नहीं। तीसरी, पैसे के बारे में परिजनों मित्रों से सलाह लूँगा, ये गलत बात है दोस्तों, खुद ही मतलब लीजिए। कुछ बातें स्पष्ट नज़रिया पैसे के बारे में, बचत की आदत दोस्तों, बचत तो करनी ही चाहिए। चौथा है ज़्यादा खर्च, और पांचवा है दोस्तों ज़्यादा सहज ना हो। तो दोस्तों ये मैंने कुछ आपको बातें बताई हैं। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबाएँ, जिससे कि हमारी वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।